PG welcome see you in PG point. अगर मैं आपसे ये कहूँ कि जो पुलिस कांस्टेबल के आपके पद आए हैं ये साठ हज़ार दो सौ चवालीस ना होकर के अस्सी हज़ार के लमसम है तो आपको बहुत अच्छा फील होगा। कतई परंतु सत्य यही बात है, क्योंकि ये तो सिर्फ यहाँ पर पुलिस कांस्टेबल की बात की गई है, इसके अलावा आपके कुछ पद एसआई के भी हैं, कुछ आपके कंप्यूटर ऑपरेटर के भी हैं, साथ में आपके पीएससी सुरक्षा बल से संबंधित ये सब पद भी आपके मिला करके पंद्रह हजार के आसपास हैं। लेकिन इन सब का क्या है कि धीरे धीरे से बताया जा रहा है। जैसे कंप्यूटर ऑपरेटर का भी आया नोटिफिकेशन कुछ ही दिन पहले कि इसमें इतने पद हैं और इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ओ लेवल या ये सब कुछ होना चाहिए। तो आपको बता दें कि uttar pradesh police constable में जो योग्यता है वो आपकी ट्वेल्थ पास होने चाहिए। जो आपकी ईयर में है उसमें भी छूट दे दी गई, जैसे आप ये देख पा रहे हैं अट्ठारह से बाईस वर्ष और आरक्षित श्रेणी में पाँच वर्ष की छूट थी। लेकिन अभी जो आपके योगी आदित्यनाथ ने है, इन्हों इनका आपका ऐलान हुआ कि सिपाही भर्ती की आयु सीमा में तीन साल की छूट सभी वर्गों के लिए, ठीक है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ <clears throat> एक वर्ग के लिए। तो अब आप समझ सकते हैं कि इससे होगा क्या कि सभी जो बच्चे हैं उनमें आवेदन करने के लिए और भी संख्या बढ़ेगी। इसके अलावा आपका एग्जाम डेट फरवरी में अट्ठारह के आसपास रखी गई है। एग्जाम पैटर्न आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे, तीन सौ मार्क्स के होंगे, दो घंटे का आपको समय दिया जाएगा। ये जो आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे ये आपके इंडियन जी के, जिसमें आपका इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, संविधान, साथ में आपका साइंस, करंट अफेयर, यूपी जो उत्तर प्रदेश का आपका Sanskrit राजस्व है, इकोनॉमिक्स वगैरह है, विश्व जीके यानी world GK, Hindi, maths, maths में आपका अर्थमेटिक सेक्शन और रीजनिंग के साथ में आपका मेंटल एबिलिटी जो होती है, आईक्यू और तार्किक क्षमता से संबंधित क्वेश्चंस होंगे। देखिए, एग्जाम को निकालना ही सबसे बड़ी बात नहीं होती है, पेपर निकालने के साथ साथ इस एग्जाम में आपके फिजिकल बहुत ज़रूरी है। फिजिकल की एलिजिबिलिटी भी अगर आपको पूरी करनी है तो अभी से इसको फॉलो करना होगा। पुरुषों की हाइट एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर, महिलाओं में आपका ये चीज़ एक सौ बावन देखने को मिलती है। पुरुषों का चेस्ट वहीं seventy nine to eighty four centimetre और महिलाओं में वन फिफ्टी टू सेंटीमीटर। महिलाओं का वजन आपका फोर्टी के जी न्यूनतम, न्यूनतम का मतलब है कम से कम, यानी कि मान लो अगर आप पैंतीस किलो के हैं और आपका पेपर निकल गया तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा, आप फिजिकल से बाहर कर दिए जाएंगे। इसलिए आपका वजन चालीस किलो कम से कम तो होना ही चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा कितना भी। पुरुषों की दौड़ आपकी चार दशमलव आठ किलोमीटर पच्चीस मिनट में, महिलाओं की two point four kilometre fourteen minutes में होनी चाहिए, ठीक है। फिजिकल आहारता प्रकृति का मेरिट केवल लिखित परीक्षा पर बनेगा आपका, ऑफलाइन पेपर होगा आपका, ओएमआर के माध्यम से होगा, ओएमआर शीट मिलेगी आपको, ऑफलाइन पेपर होगा। आवेदन करने की जो तिथि है वो आपको पता है सत्ताईस दिसंबर से शुरू हो चुके हैं आवेदन, सोलह जनवरी तक आपकी अंतिम तिथि है, ठीक है। एक बहुत बड़ी वैकेंसी जिसमें आप लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं। साथ में आपको बता दें कि चौबीस घंटे में के दो लाख अभ्यर्थियों ने किया है रजिस्ट्रेशन। अंत तक वीडियो में बने रहिएगा, बताते हैं कैसे।
uttar pradesh police constable की तैयारी यदि आपको करनी है तो आपके समक्ष प्रस्तुत है चक्षु पब्लिकेशन की one of the best book. इसके अंतर्गत यदि मैं स्टडी GUIDE की बात करूँ तो आपको पाँच सॉल्ड पेपर मिलेंगे, साथ में तीन हजार से भी ज़्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न मिलेंगे। साथ में आप यहाँ पर सबसे ज़्यादा देख पा रहे हैं जो आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है, प्रथम पाली द्वितीय पाली में जो हुए पिछली बार के पेपर है उसके भी हल मिलेंगे। इसके अलावा सबसे पहले आपको पूरा डिटेल्ड सिलेबस मिलेगा, विषय सूची मिलेगी। उसके बाद में आपको सारे जिस तरीके से यहाँ पर मेंशन है चीज़ें चैप्टर वाइज, उसी तरीके से आपको अंदर कुछ इस प्रकार से कंटेंट भी देखने को मिलेगा। पॉइंट वाइज चीज़ें रहेंगी ताकि आपको याद करने में आसानी हो। साथ में आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी चैप्टर के एंड में मिलेंगे। यदि आप PRACTICE SET लेना चाहते हैं तो मार्केट में आपको एक सॉल्ड पेपर साथ में इनके पंद्रह प्रैक्टिस सेट्स भी मिल जाएंगे। अगर आप लेना चाहते हैं तो लिंक आपको DESCRIPTION बॉक्स में मिल जाएगा और आप मार्केट से भी परचेज कर सकते हैं। आरक्षी नागरिक पुलिस के साठ हजार दो सौ चौवालीस पदों पर सीधी भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन का लिंक जारी होने के बाद पहले चौबीस घंटे में पहले ही दिन दो लाख पदों से ऊपर अभ्यर्थियों ने अपना रजिस्ट्रेशन करवा लिया है। वहीं एक लाख सत्रह हजार अभ्यर्थियों के दस्तावेज भी अपलोड और शुल्क जमा करके आवेदन प्रक्रिया भी पूरी कर ली है। आवेदन का लिंक बुधवार रात करीब दस बजे जारी हुआ था, जिसके बाद बृहस्पतिवार को रात दस बजे तक दो लाख से अधिक अभ्यर्थी आवेदन कर चुके थे। बता दें कि दो हज़ार अठारह में हुई आरक्षी भर्ती में तेईस लाख आवेदन आए थे। समझ लीजिए जब दो हज़ार अठारह में इससे पहले वैकेंसी आई थी तो तेईस लाख आए थे। इस बार आप समझ लीजिए कि इससे प्लस में ही रहेगा, माइनस में नहीं जाएगा। जब पहले दिन दो लाख बच्चों ने रजिस्ट्रेशन कर लिया तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। एसआई और सहायक के नौ सौ इक्कीस पदों पर होगी भर्ती। कैसे? तो देखिए, पुलिस भर्ती व प्रोन्नति बोर्ड ने जारी किया कार्यक्रम। इन पदों के लिए आवेदन सात जनवरी से। uttar pradesh police भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड ने सब इंस्पेक्टर गोपनीय एक तरीके से पुलिस सहायक सब इंस्पेक्टर लिपिक और पुलिस सहायक सब इंस्पेक्टर लेखा के नौ सौ इक्कीस पदों पर सीधी भर्ती के लिए सात जनवरी से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किया है। बोर्ड ने समूह के इन पदों पर भर्ती प्रक्रिया का पूरा कार्यक्रम शुक्रवार को जारी किया। बोर्ड के अनुसार ऑनलाइन आवेदन सात जनवरी से शुरू होगा। ऑनलाइन आवेदन कब से शुरू होगा इसका? सात जनवरी से शुरू होगा। ठीक है, शुल्क जमा होने की अंतिम तिथि आपकी अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस होगी। शुल्क समायोजन एवं आवेदन में संशोधन की अंतिम तिथि आपकी तीस जनवरी दी गई है। और टोटल इसमें कितने पद है? तो नौ सौ इक्कीस है, जिसमें टू सिक्सटी एट जो आपके पद हैं 268 आपके पद जो हैं वो आपके सब इंस्पेक्टर के हैं, साथ में 459 जो है वो पुलिस सहायक एसआई उनके हैं, 204 आपके पुलिस सहायक सब इंस्पेक्टर। भर्ती के लिए 400 अंक की ऑनलाइन लिखित परीक्षा कराई जाएगी। परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों का शारीरिक मानक परीक्षण और कंप्यूटर टाइपिंग आशुलिपि की भी परीक्षा होगी। ठीक है, इसके साथ में ये वाली न्यूज़ तो अभी मैं आपको बता ही चुकी हूँ कि आवेदन शुल्क आपका चार सौ रुपये था। साठ हजार दो सौ चवालीस पदों में से चौबीस हजार एक सौ पद अनारक्षित वालों के थे, साथ में छः हज़ार चौबीस पद आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए हैं, सोलह हज़ार दो सौ चौंसठ पद आपके ओबीसी के लिए हैं, उसके अलावा बारह हज़ार साढ़े छः सौ पद एससी और बारह सौ चार पद एसटी के लिए हैं। वेतनमान पे बैंड आपका बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ ग्रेड पे दो हज़ार नए वेतनमान के मैट्रिक्स इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये के तहत होगी। महिलाओं के लिए बीस फीसदी पद आरक्षित है। महिलाओं के लिए आप ये मान के चलिए कि ये वैकेंसी एक वरदान है 2024 के लिए, ठीक है। और आपको पता भी है कि इलेक्शन बहुत पास है, तो ऐसा नहीं होगा कि पेपर अटक गया या भर्ती प्रक्रिया पूरी नहीं हुई या ऐसा कुछ, तो बहुत मुश्किल है कि ऐसा हो, क्योंकि आपको पता है कि सब चीज़ें कितने फास्ट एंड फॉरवर्ड तरीके से हो रही हैं। चुनाव के पहले पहले ये भर्ती पूरी करवाने के फिराक में। अच्छा, तो यहाँ पर हम आपको बता दें महिलाओं के लिए भी एक बहुत बड़ा चांस है, ठीक है, मेल पर्सन्स के लिए भी बहुत बड़ा चांस है। तो कोशिश करिए कि आपका ना सिर्फ आपका ये, ये क्वेश्चन पेपर जो आपका थ्योरेटिकल है ये निकले, अपितु आपका फिजिकल भी निकल जाए और आपका एक बेहतर तरीके से सिलेक्शन हो जाए। और जो सब जिनको फिजिकल में डर रहता है कि हाय मैम हम तो फिजिकल कैसे निकालेंगे, है ना, तो उनके लिए भी कंप्यूटर ऑपरेटर की भर्ती अगर आपने ओ लेवल वगैरह किया है तो बहुत अच्छी बात है। प्रदेश पुलिस में अस्सी हज़ार भर्तियों का बनेगा रिकॉर्ड। पुलिस के करीब अस्सी हज़ार पदों पर रिकॉर्ड भर्तियों का कवायद शुरू होने के साथ नौजवानों में बड़ी सौगात दी गई है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देश पर उत्तर प्रदेश भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड ने आरक्षित से लेकर के उप निरीक्षक के पदों पर भर्तियों की कवायद शुरू कर दी है। साथ ही राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में अपनी प्रतिभा के प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों को भी खाकी पहनाने का सुनहरा मौका प्रदान किया है। मालूम रहे कि प्रदेश पुलिस में सिपाही के साठ हजार दो सौ चवालीस पदों पर सीधी भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुके हैं। इससे पहले आरक्षी एवं उप निरीक्षक के करीब साढ़े छह सौ पद पर कुशल खिलाड़ियों की भर्ती भी जारी हो चुकी है। इसका फायदा हाल ही में एशियन गेम्स में हिस्सा लेकर वापस आए खिलाड़ियों को मिलेगा। यूपी पुलिस ने इससे पहले भी आरक्षी के पदों पर कुशल खिलाड़ियों की भर्ती की थी, जिसमें देश भर के खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया था। वहीं दूसरी ओर भर्ती बोर्ड प्रदेश पुलिस ने मिनिस्ट्रियल संवर्ग के सहायक उप निरीक्षक और उप निरीक्षक 921 पदों पर कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड ए के 930 एवं कंप्यूटर प्रोग्रामर के 55 पदों पर भर्ती शुरू करने की कवायद शुरू कर दी थी। लाखों युवाओं को मिलेगा मौका, पुलिस में भर्तियों से प्रदेश के लाखों युवाओं का होगा फायदा।
केवल सिपाही भर्ती में ही तीस लाख आवेदन आने का अनुमान है, समझ लीजिए। जो आपकी कांस्टेबल वाली भर्ती आई है उसमें ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि थर्टी लाख रजिस्ट्रेशन होंगे। वहीं अन्य संवर्गों में होने वाली भर्तियों के साथ बड़ी संख्या में खिलाड़ी और कंप्यूटर की जानकारी रखने वाले युवाओं को भी सरकारी नौकरी हासिल करने का मौका मिलने जा रहा है। जल्द ही फायर सर्विस, समझिए किसकी किसकी, फायर सर्विस, पीएसी, उत्तर प्रदेश विदेश विशेष सुरक्षा बल में भी पंद्रह हजार से अधिक पदों पर भर्तियां शुरू होने वाली हैं। ठीक है, तो आप अपनी जानकारी इस चैनल से जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। uttar pradesh police ही नहीं अपितु तो आने वाली सभी टीचिंग वैकेंसी से संबंधित भी आपको जानकारी यहाँ पर दी जाएगी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। धन्यवाद।